नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 24 अप्रैल 2022 की हिमाचल प्रदेश की जो है शाम पाँच बजे की ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल में दर्दनाक हादसा, टिप्पर और बाइक की टक्कर, तीन युवकों की जो है मौत। तो रामपुर में जो है टिप्पर और बाइक की टक्कर होने से जो है तीन युवकों की मौत हो गई। पुलिस ने मौके से भाग रहे आरोपी टिप्पर चालक को गिरफ्तार जो है कर लिया है। शिमला के पुलिस थाना रामपुर के अंतर्गत जो है एन एच पाँच पर जो है सफ़ेद ढांक के पास शनिवार देर रात दो बजे टिप्पर और बाइक की टक्कर हो गई। हादसे में बाइक सवार तीन युवकों की मौके पर ही मौत हो गई। सूचना मिलते ही पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर शव कब्जे में लिए और पोस्टमार्टम के लिए जो है खनेरी अस्पताल पहुंचाए। शिमला जंगल की आग बेकाबू, आवासीय इलाके तक पहुँची, लोगों में मचा हड़कंप। तो राजधानी शिमला में रविवार को जंगलों में लगी आग सड़कों तक पहुँच गई। कई जगह गाड़ियों को रोकना पड़ा। एचपीयू के एसएफआई के छात्र भी आग बुझाने में जुटे हुए हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो राजधानी शिमला में रविवार को जंगलों में लगी आग सड़कों तक पहुँच गई। कई जगह गाड़ियों को रोकना पड़ा। एचपीयू के एसएफआई के छात्र भी आग बुझाने में जुटे हुए हैं। जंगल के साथ लगते रिहायशी क्षेत्रों में अफरा तफरी मची हुई है। संजौली हेलीपोर्ट के पास आवासीय क्षेत्र तक आग तक जो है आग पहुँच गई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति हिमाचल के कॉलेजों में बदलेगा बीबीए, बीसीए सहित बाईस विषयों का पाठ्यक्रम। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत रोजगार परक और बाजार की जरूरत अनुसार पाठ्यक्रम में बदलाव किया जा रहा है। कॉलेजों के वरिष्ठ शिक्षकों की अध्यक्षता में बनी बाईस कमेटियों ने उच्च शिक्षा निदेशालय को इस बाबत रिपोर्ट सौंप दी है। प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की जो है बैठक शिक्षा के क्षेत्र की मजबूती के लिए जो है 980 करोड़ के प्रस्ताव पर जो है लगेगी मोहर। तो बीते दिन जो है प्रधान सचिव शिक्षा डॉक्टर रजनीश की अध्यक्षता में हुई बैठक में 980 करोड़ रुपए का प्रस्ताव मंजूर किया गया था। प्रस्ताव के तहत प्रदेश में प्री प्राइमरी कक्षाओं की संख्या को वर्तमान में जो है 4000 से और अधिक बढ़ाने का फैसला लिया गया है। रामपुर एक्सीडेंट पुलिस के खिलाफ परिजनों की नारेबाजी, टिप्पर चालक पर मांगा हत्या केस का जो है केस। ऊना न्यूज़ झुग्गियों को आग से जो है बचाने के लिए चौकन्ना हुआ प्रशासन, अब सप्ताह भर ऐसे होगा। तो ऊना में आग की बढ़ती घटनाओं को गंभीरता से जो है लेते हुए जिला प्रशासन ने प्रवासी लोगों को जागरूक करने की मुहिम छेड़ी है। झुग्गियों में आग न लगने इसके प्रति न लगे इसके प्रति जो है जागरूक करने के लिए प्रशिक्षण एवं क्षमता निर्माण कोऑर्डिनेटर सुमन चहल व अग्निशमन अधिकारी ऊना जोगिंदर नगर सिंह पर जो है आधारित टीम का गठन किया गया है।
धूमल बोले, जो वीर सैनिकों से वीरता का सबूत माँगता है वो कैसा देशभक्त। पूर्व सीएम ने आपके संयोजक अरविंद केजरीवाल पर किया हमला। तो ऊना से न्यूज़ है कि जो व्यक्ति अपने ही वीर सैनिकों की वीरता का सबूत माँगता हो वो कैसा देशभक्त, उसे अपने वीरों पर कम और विदेशी मीडिया पर ज़्यादा विश्वास है। पूर्व सीएम प्रेम कुमार धूमल ने अरविंद केजरीवाल पर हमला करते हुए कहा कि हिमाचल देवभूमि के साथ वीरभूमि भी है। छप्पन साल का पड़ोसी बना हैवान, नाबालिग लड़की के साथ कर डाली हैवानियत। रोहड़ू शिमला से न्यूज़ है। तो दोस्तों ये थी आज शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।